Subscribe करें हमारे YouTube channel Sadhna gold को और पाएं वीडियो सबसे पहले। और हां, bell icon दबाना ना भूलें।
देखिए, यदि आपके व्यवसाय में, व्यापार में कोई घाटा हो रहा है, निरंतर आप जो है आर्थिक तंगी झेल रहे हैं और लगातार कुछ परेशानियां चल रही हैं, एक परेशानी पूरी नहीं होती दूसरी प्रारंभ हो जाती है, तो इसके पीछे दो बड़े कारण हो सकते हैं। पहला कारण तो है हमारे कुल देवता का रुष्ट होना। आप सभी भी इस बात को बहुत ध्यान से समझ लीजिएगा। प्राय दो कारणों से बहुत सारी समस्याएं उत्पन्न होती हैं। पहला कारण है कुल देवता का रुष्ट होना। आजकल लोगों को अपने कुल देवता कुल देवी का ही पता नहीं है, है भी तो समय पर उनकी पूजा नहीं हो रही है, उनको भेंट नहीं दी जा रही है, उनका जो भी सेवा सत्कार होना चाहिए नहीं लोग कर रहे हैं। तो कुल देवता के प्रकोप के कारण भी घर में उपद्रव प्रारंभ हो जाते हैं। उसमें वंश वृद्धि रुक जाना, बच्चों के शादी ब्याह समय पर नहीं होना, निरंतर व्यापार में व्यवसाय में घाटे होना, कोई ना कोई बीमार बने रहना, ये सब कारणों के मूल में कई बार कुल देवता की जो है कुल देवता का रुष्ट होना होता है। दूसरा कारण है पितरों का रुष्ट होना। तो जिन्होंने ये प्रश्न भेजा है श्री पांचाल जी, पहली बात तो यह है कि आप अपने कुल देवता या कुल देवी जो है उनकी आराधना अवश्य प्रारंभ करें। आपको यदि कुल देवता नहीं पतला, पता है तो आप जो है मां भगवती जगदम्बा के किसी भी स्वरूप को अपनी कुल देवी मान करके उनकी पूजा प्रारंभ कर दीजिए, लेकिन कुल देवी किसी एक को मान लीजिए। यदि नहीं पता है, कहीं से नहीं पता चल रहा है, प्रयास करिए। वैसे जिनको पता नहीं है वो यदि तीर्थ जाएं, तीर्थराज प्रयाग है, वाराणसी है, तो वहां तीर्थ पुरोहित जो होते हैं वो हमारे कुल का वर्णन भी बतलाते हैं और साथ में हमारे कुल देवता आदि का वर्णन भी बतला देते हैं, तो वहां से पता कर सकते हैं। फिर भी पता ना लगे तो आप किसी भी देवी के स्वरूप को अपने कुल देवी के रूप में मान सकते हैं। दूसरा है कारण पितृदोष। पितरों के प्रकोप से भी बहुत घर में उपद्रव होते हैं, तो पितरों का भी समय समय पर हम बतलाते ही हैं कि पितरों की पूजा आराधना करते रहना चाहिए, जिससे पितरों की कृपा प्राप्त होती रहे। आप अपनी जन्म कुंडली भेज सकते हैं पांचाल जी, तो हो सकता है कि जन्म कुंडली में ऐसा कोई ग्रह हो जिसके कारण ये समस्याएं आ रही हों, तो उसके लिए भी समाधान बतलाया जाएगा। साथ में ही आप अपने प्रतिष्ठान में जहां आप अपना बिजनेस करते हैं, व्यापार करते हैं, वहां पर एक नरियल को आप मां भगवती के चरणों में रख करके उसकी थोड़ी पूजा करके मां भगवती से प्रार्थना करके कि हे जगदम्बा, मेरे व्यापार में, मेरे व्यवसाय में वृद्धि हो। यदि हो सके तो किसी अष्टमी को कृष्ण शुक्ल पक्ष की अष्टमी को, शुक्ल पक्ष की अष्टमी को माँ भगवती के चरणों में वो नारियल रख दें, उसको नारियल को लाल कपड़े में बांध लें, उसकी थोड़ी पूजा कर लें और लाल कपड़े में बांध करके पूजा करके रात्रि भर रखा रह दे दें। नौवीं तिथि को उसको उठा करके उसकी पूजा करके और उसको ले जा करके अपने जो व्यापार स्थल है वहां कहीं एक जगह बांध दीजिए, तो वो नारियल वहां बंधा रहेगा। मां भगवती की कृपा आपको प्राप्त होती रहेगी और निश्चित ही आपके व्यापार व्यवसाय में वृद्धि होगी और घर में धन धान आपको प्राप्त होगा।